सब्सक्राइब करें मेडिशन नौलज हिंदी को सबसे पहले मेडिशन से जुड़ी जानकारी के लिए जो की ब्रेन तक पहुचाते है जो कप रिलिफ रहता है तो यह कॉमन कोल और एकजीमा में यह हैर करता है रिलिफ वगरा करता है तो इस कैप्सुल के बारे में मैं संपुल जानकारी बताओंगा कि इसके अंदर कौन-कौन से कंटेंड डाले गए यह कैसे यूज़ पूल है औ एकसेल वेप वो इनलन कैप्सुल जो की डी डवलूडी फार्मासिटी का प्राविट लिमिटेट के दुवारा बनाए जाता है एक श्ट्रिप में 10 कैप्सुल रहता है और इसका मर्पी 75 रुबीज रहता है तो यह कैप्सुल जो की ब्लॉक कर देती है जो नोजल पासिंग नहीं रहता तो उसको यूज करने के लिए एक यूज रहता है चील कॉमन कोल एकजीमा या रैस्पिरेटी इंपेक्शन या कोल शोट्स या कॉप या प्रेन में यह यूज होने वाली कैप्सुल है इसके अंदर कैंप पर क्लोरो थोमॉल इकोलेप्टस ओएल एंड मेतिनॉ यह सब कंटेंश से इसको बनाया गया है और इसको यह यूज फूल है जो कि एक्टिवली जो सिंगनल रहता ब्रेन तक पहुचाने के लिए तागि तीगर कप करता है और यह रिलीव देता है पेन से मसल इस्ट्रेंट से वगरा रिलीव देता है और जो आपको नूजल में क इसको कैसे लेने का है कि इसको कैप्सुल को तोड़ने का और गरम पानी के अंदर डालने का और कंजूम करने का वेपर के तरूर मतलब इस कैप्सुल को तोड़ो एक बिकर में गरम पानी लो उसके अंदर डालने का उसके अपने अंदर नाग को रखने का बाव लेने का कि आपको पूरा बैठी मिलेगा तो इसको जब भी ले तो इसके लेबल को चितर से पढ़ ले इसको कुल प्लेस पे रखे और बच्चों से तोड़ा दूर रखे और इसको एक्टरनल यूज के लिए और अवोईड करने का कि आपके आँकों में वगरा ना चाहिए तो इसको म पर पहली बर आप विजिट कियो तो मारे चैनल को जो सब्सक्राइब करें साथ में जो बैल आइकन है उसको दबाए ताकि जब भी मैं नेक्स वीडियो अप्लोड करूँ तो आप तो यह नोड़ी बिगेसम पहुच जाए तो आज के लिए इतना ही मिलते है नेक्स वीडिय कर अब्ड़ी प्लोड़ी इतना ही मिलते है उसक कर भी मिलते हैं